सभी मित्रों को Kumar Rajesh का नमस्कार। मित्रों, betaal pachisi के अठारहवें भाग में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया है कि betaal pachisi में केवल 25 ही कहानियाँ हैं, लेकिन टीवी धारावाहिकों में आपने betaal pachisi के अंतर्गत सैकड़ों कहानियाँ सुनी होंगी, जिससे आपको इतना तो पता चल ही गया होगा कि टीवी पर दिखाई जाने वाली ज़्यादातर कहानियाँ काल्पनिक होती हैं। इसीलिए मैं आपके सामने betaal pachisi की प्रामाणिक कहानियाँ लेकर उपस्थित हुआ हूँ। पिछली कहानियों से आपको इतना तो पता चल ही गया होगा कि राजा विक्रम जैसे ही वेताल को लेकर चलते हैं तो वह उन्हें मार्ग में कोई ना कोई कहानी सुनाता है, जबकि वेताल ने राजा विक्रम को पहले ही कह दिया था कि यदि मार्ग में राजा विक्रम ने अपने मुंह से कोई भी शब्द निकाला तो वेताल वापस पेड़ पर उल्टा जा लटकेगा। इसके बावजूद भी वह राजा को कोई ना कोई कहानी सुनाता है और कोई ना कोई प्रश्न पूछ लेता है। राजा विक्रम को प्रश्न का उत्तर देना ही होता है और राजा विक्रम के उत्तर देते ही बेताल वापस पेड़ पर जा लटकता है। इसी क्रम में राजा विक्रम फिर से बेताल को लेकर चल पड़ते हैं और बेताल सुनाता है उन्हें एक नई कहानी। उज्जैन नगरी में महासेन नाम का राजा राज्य करता था। उसके राज्य में वासुदेव शर्मा नाम का एक ब्राह्मण रहता था, जिसके गुणाकर नाम का एक बेटा था। गुणाकर बड़ा जुआरी था। वह अपने पिता का सारा धन जुए में हार गया। ब्राह्मण ने उसे घर से निकाल दिया। वह दूसरे नगर में पहुंचा। वहां उसे एक योगी मिला। उसे हैरान देखकर उसने कारण पूछा तो उसने सब बता दिया। योगी ने कहा, लो पहले कुछ खा लो। गुणाकर ने जवाब दिया, मैं ब्राह्मण का बेटा हूँ, आपकी भिक्षा कैसे खा सकता हूँ? इतना सुनकर योगी ने सिद्धि का आह्वान किया। वह प्रकट हुई। योगी ने उससे आवभगत करने के लिए कहा। सिद्धि ने एक सोने का महल बनवाया और गुणाकर उसमें रात को अच्छी तरह से रहा। सवेरे उठते ही उसने देखा कि महल आदि कुछ भी नहीं है। तब उसने योगी से कहा, महाराज, उस स्त्री के बिना अब मैं नहीं रह सकता। योगी ने कहा, तुम्हें वह विद्या प्राप्त करने से प्राप्त होगी और वह विद्या जल के अंदर खड़े होकर मंत्र जपने से मिलेगी। लेकिन जब वह कन्या तुम्हें मेरी सिद्धि से मिल सकती है तो विद्या प्राप्त करके क्या करोगे? गुणाकर ने कहा, नहीं नहीं, मैं स्वयं ही वैसा करूंगा और विद्या प्राप्त करके ही कन्या को प्राप्त करूंगा। योगी बोला, कहीं ऐसा ना हो कि तुम विद्या प्राप्त न कर पाओ और मेरी सिद्धि भी नष्ट हो जाए। पर गुणाकर नहीं माना। योगी ने उसे नदी के किनारे ले जाकर मंत्र बता दिए और कहा कि जब तुम जप करते हुए माया से मोहित होगे तो मैं तुम पर अपनी विद्या का प्रयोग करूंगा। उस समय तुम अग्नि में प्रवेश कर जाना। गुणाकर जप करने लगा। जब वह माया से एकदम मोहित हो गया तो देखता क्या है कि वह किसी ब्राह्मण के बेटे के रूप में पैदा हुआ है।
उसका विवाह हो गया है, उसके बाल बच्चे भी हो गए हैं। वह अपने जन्म की बात भूल गया। तभी योगी ने अपनी विद्या का प्रयोग किया। गुणाकर माया छोड़कर अग्नि में प्रवेश करने को तैयार हुआ। उसी समय उसने देखा कि उसे मरता देखकर उसके माँ बाप और दूसरे लोग रो रहे हैं और उसे आग में जाने से रोक रहे हैं। गुणाकर ने सोचा कि मेरे मरने पर ये सब भी मर जाएँगे और पता नहीं कि योगी की बात सच हो या ना हो। इस तरह विचार करता हुआ वह आग में घुसा तो आग ठंडी हो गई और माया भी शांत हो गई। गुणाकर चकित होकर योगी के पास आया और उसे सारा हाल बता दिया। योगी ने कहा, मालूम होता है कि तुम्हारे विद्या प्राप्त करने में कोई कसर बाकी रह गई। अब योगी ने सिद्धि का आह्वान किया, लेकिन वह प्रकट नहीं हुई। इस तरह योगी और गुणाकर दोनों की विद्या नष्ट हो गई। इतनी कहानी सुनाकर बेताल ने राजा से पूछा, हे राजा विक्रम, यह बताओ कि दोनों की विद्या क्यों नष्ट हो गई? राजा विक्रम ने उत्तर दिया, इसका उत्तर स्पष्ट है। निर्मल और शुद्ध संकल्प करने से ही सिद्धि प्राप्त होती है। गुणाकर के हृदय में शंका हुई कि पता नहीं योगी की बात सच होगी या नहीं, और दूसरी ओर योगी की विद्या इसलिए नष्ट हुई क्योंकि उसने अपात्र को विद्या दी। जो विद्या के योग्य ना हो, उसे विद्या देना भी विद्या को नष्ट करने का कारण होता है। क्योंकि योगी ने एक ऐसे व्यक्ति को विद्या सिखाने की कोशिश की थी जो उस विद्या के योग्य नहीं था, इसलिए उसकी विद्या भी नष्ट हो गई। राजा का उत्तर सुनकर बेताल संतुष्ट हुआ, लेकिन राजा के बोलते ही फिर से पेड़ पर जा लटका। अब राजा विक्रम हमेशा की तरह वापस गए और बेताल को लेकर चल पड़े और बेताल ने हमेशा की तरह फिर से एक नई कहानी सुनाना शुरू कर दिया। तो मित्रों, betaal pachisi की अठारहवीं कहानी विद्या क्यों नष्ट हो गई, आपको अवश्य पसंद आई होगी। betaal pachisi की आगे की कहानियां जानने के लिए आगे के वीडियोस देखते रहिए। इसी के साथ अपने मित्र Kumar Rajesh को विदा दीजिए। नमस्कार, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।